आपका नाम क्या है भाई? सर्फ मेरा नम अमित महुर्या है ये जो कागजे अपना उठा के दिखाओ इन लोगों को इसमें क्या लिखका है अच्छी तरह पढ़ो इसको इसमें क्या लिखका है आपने बताओ बताओ OBCSC सिछकों को न्यूक्ती दो सर हम दो साल से इको गार्डन में लगातार थे हैं नहीं तुम दो साल से चक्कर काट रहे हो ठीक है खड़े हो खड़े हो मौरिया जी ये आपने पोस्टर पकड़ रखा है ये कागज की कोई ज़रूरत नहीं इसको अटाओ यह आपने कोई जरुवत ने है इसकी देखिए यह आपने poster पकड़ा हुआ है इस पर यह शब्द OBC और SC लिखा है इसका क्या मतलब है OBC शब्द का मतलब बताओ मुझे सर जो पिछडे वर्ग से आते हैं उनी को OBC कहते हैं हम लोग OBC, SC जो है सबसे पहले भाई माइक स्थेवाल करना सीखो इसको यहाँ पकड़ो फिर बोलो सर थोड़ा घबरार है घबराना नहीं है तुझे तु बबर शेर है घबराना नहीं है घबराना नहीं है अब मुझे बताओ OBC क्या है आपको नहीं गवराना OBC क्या है मुझे बताओ बोलो बोलो OBC क्या मुझे बताओ रिलाक्स करो शान्त हो जाओ OBC क्या मतलब Other backward caste Other backward caste भाई OBC आबादी हिंदुस्तान में कितनी है ये बताओ सबको मिलाके OBC सबको मिलाके इसकी आबादी इस बबर शेर की आबादी 50% है बात समझाई इसकी आबादी 50% है ये कागत फिर से दिखाओ मुझे नहीं दूसरा वाला नीला वाला ये पगड़ो इस पे दूसरा शब्द क्या लिखा है ये क्या लिखा है SC जोर से SC schedule caste schedule caste की आबादी कितनी वो भी 15% 15% 50 और 15 कितना 60 65 8% आदिवासियों की है 65 और 8 कितना हुआ 72 तो ये सुनो सुनो इसकी अबादी 73% है ये पोस्टर लिए घूम रहा है और ये रो रहा है ये क्यों रो रहा है ये क्यों रो रहा है ये इसलिए रो रहा है क्योंकि ये पिछडी जात का है ये इसलिए रो रहा है क्योंकि इस देश में इसके लिए कोई भविश्य नहीं है सही बात बोली मैंने इसका कोई भविश्य नहीं है और हमारा काम 70% का काम इसके लिए भविष्य बनाने का है इस देश में दलित, पिच्डे, आदिवासी 24 घंटा दमाई जाते है उन पे धूका जाता है उनको धमकाए जाता है उनके रास्ते बंद किये जाते है ये सच्चा ये देश की मैं आपसे पूछता हूँ 200 सबसे पूछूँगा मौरिया जी 200 सबसे बड़ी कंपनिया है इंदुस्तान में अदानी वाली अंबानी वाली, टाटा वाली, बिरला वाली सुने होंगे नाम आपने आगे पीछे देखो नाम दिख जाएंगे मुझे बताओ, मौरिया जी इन 200 कंपनियों के मालेकों की लिस्ट में मौरिया जात के कितने लोग है बताओ कोई नहीं है सर बाई और बहनों, मौरिया जात का कोई नहीं है, चलो बताओ भाईया यादव कितने कोई नहीं है बताओ पासी कितने कोई नहीं है सर जातव कितने कोई नहीं है आदिवासी कितने कोई नहीं है सर कुर्मी कितने कोई नहीं है सर लोधी कितने बाईयों और बहनों 50% आपकी अबादी है 200 सबसे बड़ी कंपनियों के मालिक में ना एक OBC ना दलित ना एक आदिवासी अब मौरिया जी मुझे कहेंगे देखो भाईया मैं मालिक नहीं बनना चाहता मैं तो मैंनेजमेंट में जाना चाहता हूँ तो बताओ मौरिया जी 200 सबसे बड़ी कंपनियों के सीनियर मैनेजमेंट में आपके कितने लोग कोई नहीं है सर कोई नहीं है कोई नहीं है, तो management में कोई नहीं, मालिकों में कोई नहीं, 73% अबादी का हिंदुस्तान के सबसे बड़ी 200 company में कोई नहीं, अब भाईया मौरिया जी बताओ, private hospital के मालिकों में से, मौरिया कितने, मुझे किसी का पता नहीं है, कोई नहीं, मैंने list निका लिए, कोई नहीं, अ अब बताओ, private university colleges के मालिक में 73% के कितने, कोई भी नहीं, अच्छा बताओ, high court में 650 high court जाजे, उन में से बता दो मौरिया कितने, एक भी नहीं है, मुझे बताओ, मौरिया जी, ये media वाले चकर काट रहे, इनके मालिकों में से, मौरिया कितने, कोई भी नहीं है, OBC कितने, को कोई भी नहीं है, पिछडे कितने, कोई भी नहीं है, अब बताओ, media में कोई नहीं, सबसे बड़ी company में कोई नहीं, तो मौरिया जी, तेरे आदमी है कहां, कहीं नहीं है, सर, तेरे आदमी मजदूरी करने देश में, मन रेगा की लिस्ट निकालो, OBC दिकेंगे, दलित दिक अब सुनो, अब मैं आपको मताता हूं, तुम लोग, तुम लोग ये, कागज लिए बैठे हो ना, पेपर लीक वाले, जेलो तरह, आने लो मौरिया, मौरिया जी, बैठे रहो, मौरिया, नीचे नहीं बैठना, उपर बैठना है, अब मौरिया जी, अब मैं आपको बताता हूं, ये पेपर लीक में क्या हो रहा है, बात समझ नहीं है आप लोगों को, समझ नहीं है, अब 73 परसेंट ने, 73 परसेंट कौन है, दले तादिवासी पिछडे, उसमें 15 परसेंट आप माइनॉरिटी जोड़ दो, ठीक है, सिख, मुस्लिम, इसाई, ये सब जोड़ दो, और, 4-5 परसेंट गरीब जनरल कास के जोड़ दो, ठीक है, तक्रीबन हिंदुस्तान की 90 परसेंट अबादी, अब ये क्या करते हैं, इनको सबसे पहले एक जूट बता जाता है, छोटे-छोटे बच्चे पैदा होते, इतने बड़े, उनको कहा जाता है, बेटा, तु अगर पढ़ाई करेगा, आजा, बेटा, तु अगर पढ़ाई करेगा, एस में, IPS में, Railway में, इधर उधर नौकरी मिलेगी, ठेर जाओ, ठेर जाओ, सुनो, उसको कहा जाता है, इतने बड़े बच्चे को कहा जाता है, बेटा, तू पढ़ ले तेरे बाप के जेब में से पाँचे लाग रुपए निकाल कर प्राइवेट कॉलिज में डाल दे प्राइवेट उनिवर्सिटी में डाल दे कोचिंग सेंटर में डाल दे और फिर तुझे IAS IPS वो देखो BJP वाले जणना उठाएं हलो पाँच लोग कड़े हुआ हाँ पे जंडा लिए वो दे को जंडा भी डाउन कर दिया तो तो उनको कह जाता है बेटा बड़े होके IAS में जाओगे पुलीस में जाओगे इधर उदर जाओगे आप पाँच लाग दस लाग रुपए डालते हो और फिर क्या होता है आपका पेपर लीक हो जाता है और वो ही दो तीन पाँच परसेंट लोगों को सेंट परसेंट मार्च मिल जाते है बिना कोई काम किये आप देखते रह जाते हूं बाई और बैनो आप पिछड़े हो आप धलेत हो आदिवासी हो आपका काम सडकों पे लिए ऐसे पोस्टर लिए घूमने का है ये आपका काम है आपका इस देश में और कोई काम नहीं बचा ये आपका भविश्य मैं वारा नसी गया वारा नसी में देखा वेने राट को बाजा भज़रा है ठरड़ जा, ठरड़ जा बाज़रा है वहां पे शराब पिए शराब पिए सडक पे लेखते हुए बाज़रा है U.P. का भविश्य राट को शराब पिए, नाच राए, डांस कर रहा है, नशे में, दूसरी तरफ, राम मंदिर खुलता है, राम मंदिर में आपको नरेंद्र मोधी देखेगा, आपको अंबानी देखेगा, आपको अदानी देखेगा, आपको हिंदुस्तान के सबसे अड़पती दिखेंगे आपको एक पिछड़ा नहीं दिखेंगा आपको एक धलित नहीं दिखेंगा आपको एक आदिवासी नहीं दिखेंगा क्यों नहीं यह वो आपकी जगे नहीं बाई और बेनो आपकी जगे सड़कों पे भीक मांगने की है आपका काम हिंदुस्तान में सड़क पे जाकर ऐसे पोस्टर दिखाने का है और उनका काम उनका कुछ नहीं होगा भीया उनका काम पैसा गिनने का है आपके बच्चे जी एस्टी देते हैं आप जी एस्टी देते हो मीडिया के आप नाम क्या आपका हाँ आप शिप्रशाजी है आपके मालिक का क्या नाम है आपके मालिक का क्या नाम है क्या नाम है नाम बताओ नाम बताओ ओई मारो मत यार मारो मत उसको, मारना नहीं है, मारना नहीं है, नाम बता उसका, वो OPC है, नहीं, वो दलित है, नहीं, वो आदिवासी है, नहीं, अरब पती है वो, आपने कभी मीट, भाईया उसको मारो मत पिचारेगो, भाईया आप आजाओ यहां, आजाओ आजाओ, दर्ना नहीं है इसको बुलाओ आजयो आजयो मारना नहीं इसको आऊ इदर इधार भाई इधार लाओ इसको आजयो आप रिलाक्स करो रिलाक्स करो यहां आजाओ बस शान्ती से छांती से यहां बस बैड़ जाओ कोई problem नहीं है इनके जो मालिक है अरब पती है ये किसानों की कभी बात बैटो बैटो ये किसानों की कभी बात नहीं करेंगे ये दलितों की पिछडों की कभी बात नहीं करेंगे ये अपने अकबार में ऐसा कभी नहीं दिखाएंगे ये हिंदुस्तान का भविश्य है ये है इसको देखो अच्छी तरे पेपर लीग बेरोजगारी, मेंगाई ये आपका भविश्य है और दूसरी तरफ चोपिस घंटा आपका ध्यान इदूर अधर करते रहते हैं इदर देखो, उदर देखो बाई और बेनो आपकी 73% अबादी है करांती कारी कदम लेना है आपको, मैं बता देता हूँ क्या है, जाती जनगरना सबसे पहले आपको पता लगाना है आपकी अबादी कितनी उसके बाद इस देश का जो धन है किसके हातों में वो आपको पता लगाना है आपको सुबह उठना है, कहना है भारत माता का कितना धन मेरे जेब में आया अदानी उठता है सुबह और कहता है आज मैंने सोचना है मैंने देखना है सोनी किचिडिया का कितना पैसा मेरे जेब में आया यही सवाल आप सबको अपने आप से हर रोज पूछना पड़ेगा जब तक आप ये सवाल नहीं पूछोगे तब तक आप लोग प्रगती नहीं कर सकते हो आपका 24 गंटा बेफ़कू पनाय जाता है 24 गंटा ये मौरिया जी खड़े हैं मौरिया जी आपको डर्ना नहीं है आपको जाती जंगर्ना के लिए लड़ना है जाती जंगर्ना से आपके अबादी के बारे में पता लगेगा जाती जंगर्ना से आपको पता लगेगा कि देश के बड़ी कंपनियों में आपके लोग कितने हैं मेडिया में कितने लोग हैं ये सब पता लगेगा उसके बाद करांतिकारी काम शुरू होगा फिर इस पोस्टर के जरूरत नहीं होगी समझे बाद गवरा गए दर्णा नहीं है ठीको क्या होगे हाँ गवराद नहीं है तो ये मैं आपको मेसेज देना चाहता था आप राम मंदर की बात होती है चौपिस गंटा राम मंदर की बात होती है वहाँ पे आपने किसान को देखा आदिवासी राश्टरपती को देखा दलित को देखा अंबानी को देखा अदानी को देखा अमिता बच्चन को देगा शारुक खान को देगा यह हैं दो तीन परसेंट जो जेश को चलाते हैं आप लोगों को आप लोगों को जो आपका हक है वो लेना है 73% को खड़े होके अपना हक लेना है और हक लेने का पहला कदम जाती जन करना है बूलो मत आप सब का दिल से धन्यवाद नियाई यात्रा में हमने शब नियाई इसले चोड़ा है आपके खिलाफ अन्याई नहीं जाना गई आपके खिलाफ अन्याई हो रहा है आपको हर रोज हर रोज आपकी बेस्ति की जा रही है ये आपके बच्चों का भविश्य नहीं हो सकता ये मैं मानने को त्यार नहीं हूँ दन्यवाद जैहिन